आज कर ने होता है दुकान में पुरा पुरा दिन बैटे रहते कोई नहीं आता है क्या अपको क्अए है कोंछ चाहिए नहीं यह जो दुकान खूलके बैठेए ओ ट्रेड लाइसेंस लिए हो तू press भी क्या होता भया, आरे दुकान खोलने के बाद, कदूपुर का नगर निगम से तुमको ट्रेड लाइसेंस लेना परता है, इसे कैसे दुकान खोलके बैठ गया हो तुम, सर्वे चल रहा अभी कदूपुर में, जो लोग ट्रेड लाइसेंस नहीं लिया है, उन सभी से अपल तुम्हारी अपनी है या किराए पे है अपनी है भया अच्छा तो दुकान के मालिक तुम हो नहीं ने भया मालिक हम नहीं है हमरा बाबु जी है मालिक अच्छा क्या नाम है तुम्हारे बाबु जी का मेरे पापा का नाम कद्दू है अच्छा तो तुम्हारा नाम क्या है मेर ना बाबुजी सरकारी आदमी हम इंतजार नहीं करेंगे बुला के लाओ आरे बापा तो घर परें आरे तो हम क्या तुम्हारे बाबुजी का यहां पर बैटके इंतजार करें हमको और भी काम है जो भी डीटेल तुमको पता है फटा फट बता हमको बाबुजी का तुम्हारे ठीक करे लेंगे. बताओ दुकान का foods कितना अच्छा 400 स्कॉ अरे और बाप का नाम है कपया है। तुम क्या चाते हों गौर्णेट का खरचा बढ़ा दे। पहले पेपर में लिखके जाए, फिर उसको दे, फिर वो कम्प्यूटर में डाले, पेपर पैन फिरी में आदा है, और जब तक हम यहां पे लिखेंगे, तब तक तो वो खाली रहेगा मापे, तो तुम क्या चाते हो, उसको फिरी का तंखवा मिले, एक तो ट्रेड लैसेंस ल क्ला पता है क्थे पेशार्य, आायं सान जुंकर बंधा रहे है hours वावडेसे लिखेंगे सी अपधेशाज़ उन कभी लिखेशने कर नहीं बनौब अल्युम बंगे पेशिए उन उसमें पागल लर्का इसी को ट्रेड बोलते हैं यहापे PutAM नहीं चल रहा है तो जब किसी हो से समान्त बीचते हैं इसी को ट्रेडिंग बोलते हैं और वो के अलग है अरे तो जो हम समान बेचते हैं, उसके पर तो हम सिल्स टेक्स देते हैं सरकार को, तो फिर ये नया टेक्स क्यों ले रहे हैं, साला दिन पर में बोनी होता नहीं है, खाली टेक्से जमा करेंगे क्या, तो बहुत से साला बोनी हुआ नहीं है, एक भी कस्टमर नहीं है, लेकिन स अभी तक मैं पांच विक्मंगा आ गया है जिसमें से चार को तो लटा चुके हैं और एक को क्या पैसा दिये अरे अभी तक दिये नहीं है लेकर हमको पता हूँ हमसे जबरदस्ती लेका जाएगा अरे अच्छा ऐसा विक्मंगा हमको कभी नहीं मिला है हमको मिलेगा तो दू जूता मानेंगे उसको ठीक है जहां भी हूँ आपको बिक्मंगा दिखे न उसको अमरी तरफ से भी दू जूता मारियेगा लेकिन उससे पहले सीशा के सामने खड़े होकर अपने आपको मरियेगा काई कि प्रेक्पिस हो जाएगा न कैसे मरना है अरे ये क्या अक्षा कर रहे हो जाधा इधर अदर का बात मतकोरो मेरे पास ज्यादा समय नहीं आज पूछते हो वह बताओ यह बताओ। तुम्हारा टररफ कितना है यह बात लाप्र कितना है उस essay साल में के 12 रुपए का सेल करते हो दो मैं 25 रुपए का सेल करते हैं अरे तूम्हारा बारा है हाँ तो हम्रा एज 12 है, लेकिन से थोड़ी न 12 रुप्य één है हाँ तो हम तुमारा उमर्द हो इन पूछ रहे है, जो 12 साल बता रहे हो हम तुमसे टर्ण ओवर पूछ रहे है अरे हमको लगा कि आप लोगती बासा में टर्ण ओवर का मतलब एज होता होगा काय कि आप पूछे ना, तुमारा टर्ण ओवर कितना है, इसलिए हम बोले हमना टर्ण ओवर 12, काय कि हमना एज 12 है ना आरे टर्ण ओवर का मतलब होता है पूरा साल का सेल, बताओ कितना है यही कुछ 4-5 लाक रुपया होगा, एकुरेट पापा को पता है हमको नहीं आरे बहुत लगता है, आरे तुम बोले ना, एकुरेट नहीं है, अंदाज में बोल रहे है, तो इसलिए हम 8 लाक रिखे है, काय कि तुम बच्चा है ने, तुमको नहीं पता होगा अच्छा तो यह बताओ, तुमारे पापा का फादर कार्ड नंबर क्या है? आरे इक काई देंगे आपको? आरे सब लगता है, आईडी है, आईडी बना क्यो है? आजी लिखो, टू एम थ्री डवलू सिक सेवन, मोबाइल नंबर और इमेल आईडी बताओ अपने पापा का, वो भी वो वाला नंबर बता ना, जो बैंक से लिंक को? आरे बैंक से जो लिंक है, वो आपको काई बताएंगे? आरे बैंक में तो मान नहीं रहा है, तो आपका गलती है, समझ में नहीं आ रहा है, ये दो लाख रुपय निकला कई से? आरे पापा, हम बताते हैं, टेक्स कट गया होगा अकाउंट से? टेक्स? कौन से टेक्स? आरे अभी दुकान पर एक आदमी आया था, कद्दूपुर का नगर निकम से सर्वे करने, कि किसके पास ट्रेड लाइसेंस है या नहीं, तो वही हम से सारा डिटेल लिया, आपका फादर कार्ड नमबर, और मोबाइल नमबर, इमेल आइडी, जो बैंक से लिंक है, और बोल आइडी देखते हो, उसका कि सरकारी ओफिसर है कि नहीं है, नाहीं उससे पैचान पूछते हो, बस, कोई भी आया, कुछ भी पूछा, बता दिये, पागल सला, पला लिखाओ कि गधा हो, तुम लोग को जब भी दुकान पर बैठा के जाते है, हमेशा नुक्सान करवाते हो पिछली बार गोरा कदू की आता काविल बनके, तब तुम बरका होसियार बन रहे थे, कर दिये बेव कूफी तुम, लटवा दिये नाज, आरे तो हमको क्या मालूम, बोला हम कदू पर करना कर निगम से, सर्वे करने है ट्रेड लेशन्स का, तो क्या हम उसको भगा देते है अरे आईडी तो लोगे उसका, कि सही में सरकारी अफिसर है कि कोई और है, आरे आईडी आईडी जो बोल रहे हैं, हमको क्या पता, कैसा होता है उसलोग आईडी, कोई भी कागज हमको दिखा देगा, जूटा मुटा अपने से बना कर, हम कैसे माल लेंगे कि उस सही आईडी बताने कौन बला तुमको, आरे हम आपी के लिए उसको बोले देगे रुकिये, लेकिन वो आउंको डाटने लगा, कि हम सरकारी आदमी है, तुम्हा बाबुजी करना करें क्या, उसके बाद बोला जितना तुमको पता है, गलत सही होगा तो ठीक हो जाएगा आगे जाकर, अरे गुसा तुमको तुमारे पर सबसे ज़्यादा आ रहा है, लेकिन उससे भी ज़्यादा गुसा हमको कदूपर का सरकार के उपर आ रहा है, कभी भी किसी को भी किसी के यहाँ बेभी भेज देता है, ना ही कोई नोटिस भेजता है, कि ऐसा आदमी आने वाला इतने समय प पचास तरीके से तो ये लोग घेरा हुआ है कद्दूपुर का किताब का लौ में लिखा वा है ऐसे ऐसे काम होना चाहिए कोई भी कद्दूपुर का सरकारी ओफिसर सिस्टम से काम करता है बस लीपा पोती चल रहा है और साला उसका हईजाना हम लोग को चुकाना पढ़ रहा है सीसी टीवी कैमरा में फुटेज रिकार्ड हुआ है ना चलो थाना में कंप्लेन करेंगे कॉन फ्रॉड आ गया था दुखान में